Hello everyone, welcome to electrical dose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड में अभी आज के दिन टीचर्स और रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से जो मीटिंग्स हुई, जो चर्चाएँ हुई, उनमें क्या क्या रिजल्ट निकल के सामने आए, किन किन बातों पर चर्चाएँ हुई, इस बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों का ये डाउट है कि भाई आरआरबी जेई की रिक्रूटमेंट आएगी कि नहीं आएगी। एएलपी की जो वैकेंसी आई हुई छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी फाइव सिक्स नाइन सिक्स, ये इंक्रीज़ होगी कि नहीं इंक्रीज़ होगी, टेक्नीशियंस की रिक्रूटमेंट कब आएगी, बहुत सारे डाउट्स हैं। तो इसी के रिगार्डिंग जो आरआरबी बोर्ड से बात हुई उसमें क्या क्या अपडेट्स हैं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वीडियो मुश्किल से तीन से चार मिनट की होने वाली है। वीडियो की स्पीड टू पॉइंट जीरो कर लीजिए ताकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा टाइम समय बच सके। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात एएलपी की बात कर लेते हैं कि एएलपी के पोस्ट इंक्रीज होंगे कि नहीं होंगे। एएलपी के पोस्ट इंक्रीज होने का पूरा पूरा अवशासन मिला हुआ है और ये बोला गया है कि ये जो छब्बीस, जो छप्पन सौ छियानवे पोस्ट है ये दो हज़ार चौबीस के पोस्ट है, ठीक है। उन्होंने बोला कि 2024 के पोस्ट है, तो कहने का मतलब ये है कि 2018 के बाद रिक्रूटमेंट नहीं आई है, तो ये जो छः साल थे इनकी पोस्ट नहीं है, ठीक है। आरआरबी की तरफ से ये जवाब आया हुआ है और ये पोस्ट बोला गया है कि 2000, ये 26 जनवरी के आसपास ये पोस्ट इंक्रीज हो जाएंगे। मान के चलिए आप फरवरी फर्स्ट वीक में आपके पोस्ट एएलपी के इंक्रीज होंगे, रिवाइज नोटिस आएगा और इसके अलावा साथ में उस नोटिस के साथ में टेक्नीशियंस की भी रिक्रूटमेंट, आईटीआई वालों के लिए टेक्नीशियन की रिक्रूटमेंट भी आएगी एएलपी के पोस्ट हो, इंक्रीज होने के साथ साथ ही। अब बात दूसरी आ गई है कि भाई आरआरबी जेई आएगी कि नहीं आएगी। तो ये आरआरबी जेई जो नेक्स्ट जो फ्रेश नोटिफिकेशन आरआरबी की तरफ से आने वाला है वो आरआरबी जेई का ही है। आरआरबी जेई की एक्सपेक्टेड पोस्टों की अगर हम बात करें तो 2000 प्लस वैकेंसीज आने के चांसेस हैं। हालांकि बहुत कम वैकेंसीज आरआरबी जेई की भी लास्ट टाइम की अगर हम कंपेरिजन करें तो चौदह हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी लास्ट टाइम थी और उसकी कंपेरिजन करें तो अभी 2000 वैकेंसी आने वाली है। लेकिन देखिए इसके लिए भी अगर कुछ धरना प्रदर्शन हुआ, कुछ ट्विटर अभियान चलाएगा तो निश्चित तौर पर इन वैकेंसियों पर भी असर पड़ेगा, क्योंकि टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में चुनावी को मद्देनजर रखते हुए आरआरबी जेई के जो फाइनल वैकेंसीज है वो इंक्रीज हो सकते हैं। अब देखिए हुआ क्या है, दूसरी चीज़ कि टीचर्स ने ये बात की है, यूनियन ने ये बात की कि हर साल वैकेंसीज आनी चाहिए। जैसे एसएससी हर साल वैकेंसीज रिलीज करता है, वैसे रेलवे इतना बड़ा बोर्ड है और वैकेंसीज तीन तीन चार चार साल में आती है, तो इनका कोई मतलब नहीं, हर साल टाइमिंग से वैकेंसीज आनी चाहिए और प्रॉपर जैसे एसएससी कैलेंडर देता है वैसे आरआरबी का भी कैलेंडर आना चाहिए। तो इन सब मुद्दों पे चर्चा हुई, सिलेबस वगैरह जैसे कॉमन मुद्दों पर चर्चा हुई है कि क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा। तो देखिए इसमें फ़ायदे की बात क्या हुई है डिप्लोमा आईटीआई वालों के लिए, एक तो टेक्नीशियन की रिक्रूटमेंट आएगी, एएलपी की वैकेंसी इंक्रीज होगी, आरआरबी जेई का वैकेंसी आएगा और एसएसई की सीनियर सेक्शन इंजीनियर की वैकेंसीज आने के भी चांसेस हैं। तो ये इन सब टॉपिक्स पे बात हुई है और जैसे ही कोई नई अपडेट रहेगी आप सभी लोगों को दोस्तों रेलवे की तरफ से मैं आप सभी लोगों को जरूर अपडेट दूंगा, लेकिन तब तक आप पढ़ाई करते रहिए क्योंकि यही एक मौका है आप सभी लोग को जेई, टेक्नीशियन सभी चीज़ों में सिलेबस जो भी है उस हिसाब से आप तैयारी करते रहिए, क्योंकि एक बार वैकेंसी आ गई इसके बाद बहुत ज़्यादा चांसेस बचते नहीं है, क्योंकि जेई में फर्स्ट सीबीटी सेकंड सीबीटी जो होते हैं उसमें फर्स्ट सीबीटी पूरा नॉन टेक्निकल होता है, उसमें बहुत सारे कैंडिडेट जो टेक्निकल के हैं वो बहुत कम स्कोर करते हैं और जो टायर टू होता है, जो सीबीटी टू होता है उसमें जगह नहीं बना पाते। तो अभी से इन चीज़ों को भी देखते रहिए और टायर टू की तैयारी करते रहिए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video, see you next time.